नमस्कार दोस्तों, मैं विकास मल्होत्रा स्वागत करता हूं आपका Lal Kitab Astro Centre channel पर। दोस्तों, खगोलीय विज्ञान के अनुसार धरती सूर्य की परिक्रमा करती है और चंद्रमा पृथ्वी की परिक्रमा करता है। जब सूर्य और धरती की परिक्रमा के दौरान चंद्रमा परिक्रमा करते करते सूर्य और पृथ्वी के बीच में आ जाता है तो धरती से सूर्य को देखने पर चंद्रमा सूर्य के प्रकाश को कुछ समय के लिए ढक लेता है। इस घटना को ही सूर्य ग्रहण कहते हैं। वैसे तो साल 2022 में दो सूर्य ग्रहण होंगे, जिसमें पहला सूर्य ग्रहण 30 अप्रैल 2022 रात को लगेगा, जो कि टेक्निकली 1 मई 2022 हो चुकी होगी। सूर्य पर ग्रहण लगना ये एक खगोलीय घटना है, परंतु इसका सनातन विज्ञान में या हिंदू धर्म में भी एक विशेष महत्व होता है। सूर्य ग्रहण के दौरान सूतक काल के समय कई कार्यों की मनाही की जाती है। इस साल का जो पहला सूर्य ग्रहण है 30 अप्रैल 2022 की आधी रात 0015 मिनट से आरंभ होगा, यानी वो टेक्निकली 1 मई 2022 हो चुकी होगी वो तारीख, और प्रातःकाल वो चलेगा चार बजकर आठ मिनट तक। और ये ग्रहण का मध्य जो होगा वो दो बजकर बारह मिनट छब्बीस सेकंड पर होगा, और ये ग्रहण टोटल जो है अप्रॉक्सीमेटली तीन घंटे बावन मिनट के करीब की अवधि का रहेगा। अब ये जो ग्रहण है ये खंडग्रास सूर्य ग्रहण है, जो कि कई क्षेत्रों में ही नजर आएगा, जिसमें पैसिफिक, अटलांटिक सागर, दक्षिणी अमेरिका, अंटार्कटिका के कुछ भाग, Falkland, Argentina, Chile, Uruguay, Paraguay व बोलिविया आदि देशों में ये ग्रहण खंडग्रास आकृति में दिखाई देगा। लेकिन भारत देश में ये ग्रहण कहीं भी किसी भी रूप में दिखाई नहीं देगा। और आप देखेंगे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर और, और जगह यूट्यूब चैनल्स पर बहुत सारे ज्योतिष आचार्य इस ग्रहण के फायदे नुकसान भारतीयों के हिसाब से भी बता रहे होते हैं, जबकि इस ग्रहण का भारतीयों पर प्रभाव नहीं पड़ेगा क्योंकि भारत में ये ग्रहण दिखाई ही नहीं देगा। तो सूतक काल भी इसी वजह से इस ग्रहण के लिए माननीय नहीं होगा। तो किसी भी तरह से भयभीत होने की ज़रूरत इस सूर्य ग्रहण से पहली बात तो नहीं है। अब दूसरी बात, जिन कंट्रीज़ में ये सूर्य ग्रहण दिखाई दे रहा है वहाँ पर सूतक काल भी मान्य होगा, जो कि करीब 9 घंटे पहले लग जाता है, और उनको खासकर गर्भवती महिलाओं को वहाँ पर प्रिकॉशंस लेने की ज़रूरत है। भारत में तो वैसे भी रात के बारह बजकर पंद्रह मिनट पे शुरू होगा 30 अप्रैल की रात को, जो कि 1 मई हो चुकी होगी, और सुबह चार बजकर आठ मिनट तक ख़त्म हो जाएगा, जिसमें नॉर्मली सभी लोग सो रहे होते हैं, तो बहुत ज़्यादा इफेक्ट इसका नहीं पड़ेगा। लेकिन क्योंकि 30 अप्रैल को शनि अमावस्या भी है, तो अमावस्या से संबंधित कुछ उपाय आप कर सकते हैं। उसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो शेयर किया हुआ है जिसमें शनि अमावस्या पे आप क्या उपाय कर सकते हैं जिससे शनि अमावस्या का लाभ आपको ज़्यादा से ज़्यादा मिले, आप वो तो करें ही करें। प्लस अमावस्या का दान भी कर सकते हैं। अमावस्या पे दान करना बहुत ज़रूरी है। अब वो क्या-क्या चीज़ें करनी है वो सारी बातें मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। जो भी इस ग्रहण से संबंधित, क्योंकि ग्रहण एक मौका है, कुछ उपाय आप कर सकते हैं जिसमें आप ग्रहण से संबंधित कुछ वस्तुओं का दान दे दें तो इन अ वे आपके हाथ से एक अच्छा काम भी हो जाता है और ग्रहण से संबंधित आपको कोई दुष्प्रभाव, किसी भी केस में आपको कोई वहम भी होगा कि आपको पड़ सकता है, वो दुष्प्रभाव भी आपको नहीं पड़ेगा। वो सारी बातें मैं आपसे इस वीडियो में शेयर करने जा रहा हूं। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे विनम्र निवेदन यही है, इसे सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन को पुश करना ना भूलें ताकि समय पर वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको आती रहे। किसी भी तरह के ज्योतिषीय परामर्श के लिए आप हमारी वेबसाइट्स पर विजिट करके appointment बुक कर सकते हैं। वेबसाइट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अब सबसे पहले तो surya grahan ke upay आपके साथ बात कर रहा हूं। अब जैसा मैंने आपको बताया 30 अप्रैल को रात को लगेगा बारह बजकर पंद्रह मिनट पे, जो कि टेक्निकली 1 मई हो गई होगी। तो जो भी आपने उपाय करने हैं वो 1 मई को होंगे ये उपाय। इसमें आप ये कर सकते हैं, गेहूं, गुड़ और तांबा, इन तीन चीज़ों का दान आप दे सकते हैं रविवार वाले दिन यानी 1 मई को। कितना देना है, अपनी जितनी आपकी परचेजिंग पावर है, जितनी आपकी श्रद्धा है, आप तीनों चीज़ें गेहूं, गुड़ और तांबा थोड़ा क्वांटिटी में लेकर एक तो उसको दान दे सकते हैं। दूसरा एक उपाय ज़रूर करें, एक पूजा वाला नारियल अपने सिर पर से वार कर जल में प्रवाह करें। अब कई बार ऐसा होता है कि आपके घर में 2 सदस्य हैं, 3 सदस्य हैं, 4 सदस्य हैं, तो आप सभी सदस्यों के सिर से ये पूजा वाला नारियल वार लीजिए और फिर इसको जल प्रवाह कर दीजिए। जैसा मैंने 1 मई बताया, आप 1 मई को ये कर सकते हैं। इससे अगर आपके घर पर कोई नज़र लग जाती है, कोई ऐसी चीज़ें हैं जिसमें आपको नुकसान हो रहा है, किया कराया है किसी का, उससे कुछ नुकसान हो रहा है, तो उससे सेफगार्ड रहेंगे। अब बहुत से व्यक्ति ऐसे हैं जो राहु संबंधित पीड़ा से गुजर रहे हैं। अगर राहु संबंधित पीड़ा आपको हो रही है जिसके अंदर अचानक आपको लॉसेस हो जाते हैं, आपको ये नहीं पता चल पाता कि किस वजह से ये लॉसेस इतने ज़्यादा हो रहे हैं, दुश्मन बहुत ज़्यादा हो गए हैं, बहुत समय से किसी बीमारी से आप जूझ रहे हैं जिसका कारण पता नहीं चल पा रहा, तो इसके लिए सबसे अच्छा उपाय रहेगा, 1 किलो जौ ले लीजिए, उस पर कच्चे दूध के छींटे मारिए और उसको जल प्रवाह कर दीजिए 1 मई वाले दिन।
अब ये जो उपाय है, ये जो मैंने ऊपर पूजा वाला नारियल आपको जल प्रवाह करने के लिए कहा है, उसके अलावा ये उपाय आपको करना है। अब वो उपाय आपसे बात कर रहा हूँ जो अमावस्या के कारण, क्योंकि उस तीस अप्रैल को अमावस्या है, आप चाहें तो सबसे अच्छा तो ये रहेगा कि आप अमावस्या वाले दिन तीस अप्रैल को ही ये उपाय कर लें, जो अब मैं उपाय आपको बताने जा रहा हूँ। लेकिन किसी वजह से अगर आप तीस अप्रैल को नहीं भी कर पाते तो उसका जो दान है वो आप एक मई को भी कर सकते हैं। दान देने के लिए, आप अच्छे कार्य करने के लिए, आप कोई भी दिन अच्छा है आपका, आप दान देंगे तो आपको उसका कई गुना वापस ज़रूर आएगा। अब उसके लिए जो उपाय हैं वो आपसे बात कर रहा हूँ। इसमें आप दो उपाय कर सकते हैं। एक उपाय तो ये करिए कि आप पाँच किलो, दस किलो जितना भी आटा आपकी श्रद्धा है, आप वो आटा मंगवा लीजिए, उस आटे को किसी भी निर्धन व्यक्ति को दान कर दें। उसके साथ जो भी दक्षिणा आपको ठीक लगती है, जो भी आप दे सकते हैं, वो एक तो दीजिए। पहले पहला तो ये उपाय रहेगा। और दूसरा, अच्छा ये जो उपाय है ये आप चाहें तो शनिवार को भी कर सकते हैं, क्योंकि शनि अमावस्या है उस दिन। और अगर किसी केस में आप शनिवार को नहीं कर पाते तो ये रविवार को, यानी अगले दिन सूर्य ग्रहण क्योंकि उस टाइम पे ख़त्म हो चुका होगा, तो आप उस टाइम भी ये उपाय कर सकते हैं। दूसरा उपाय, ये उपाय जो मैं अब बताने जा रहा हूँ, ये आपको शनिवार को ही करना है, ये रविवार को नहीं करना आपने। इसमें आप क्या करेंगे, एक नया काला कपड़ा ले लीजिए, उसमें थोड़े से काले तिल डाल लीजिए, एक सरसों के तेल की छोटी शीशी रखिए, थोड़ी सी काली उड़द रखिए, कुछ सिक्के रखिए, अपने सिर से पैर तक उसको एंटी क्लॉकवाइज नौ बार घुमा लें। और फिर जो शनि के लिए दान मांगने आता है व्यक्ति, जिसको डकौत कहते हैं, आप उसको दान दे दीजिए। और अगर किसी केस में वो नहीं मिल पाता तो किसी भी गरीब व्यक्ति को वो दान दे दीजिए। तो ये उपाय आपको शनि अमावस्या का लाभ भी दे देंगे। और सूर्य ग्रहण के जो उपाय हैं वो मैं आपके साथ पहले बात कर ही चुका हूँ इस वीडियो में। तो आप ये उपाय करें और किसी भी तरह के भय में मत आइए, क्योंकि जब भारत में वो दिखाई नहीं दे रहा, भारत में सूतक काल भी नहीं लगेगा, तो कहीं से भी डरने की ज़रूरत नहीं है। बहुत से वीडियोस आपने देखे होंगे जो कहेंगे भयंकर सूर्य ग्रहण है, इतनी राशियां मालामाल हो जाएंगी, इतनी राशियां कंगाल हो जाएंगी। ये सब कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि आप खुद देखिए कि जिस चीज़ का इम्पैक्ट आप जहाँ पर रह रहे हैं, देश काल परिस्थिति के हिसाब से ज्योतिष किया जाता है, वहाँ पर पड़ ही नहीं रहा, तो इसका कोई सवाल ही नहीं बनता। तो किसी भी तरह के भय में मत आइए। हाँ, कुछ उपाय अच्छे कार्य करने के लिए आप कोई भी दिन में उपाय कर सकते हैं, वो उपाय आपको हमेशा लाभ देते हैं। दोस्तों, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, बाकी लोगों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन को पुश करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, आपको शनि अमावस्या की बहुत बहुत शुभकामनाएं।